नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आज की हमारी नई वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम एग्री इंफ्रा फंड के बारे में डिस्कशन करेंगे। दो पार्ट्स में इस वीडियो को मैं कवर करूंगा। आज का फर्स्ट पार्ट है, तो इसके बारे में फर्स्ट पार्ट में आज आपको बेसिक डिटेल्स और इस स्कीम के Features क्या हैं और benefits क्या हैं इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। और जो सेकंड पार्ट मैं आपको दूंगा उसके अंदर पूरी इन डेप्थ डिटेल में आपसे डिस्कस करूंगा कि कौन-कौन से एलिजिबल प्रोजेक्ट्स हैं इस स्कीम में, कौन-कौन से एलिजिबल बोरोवर्स हैं, क्या ऑपरेशनल गाइडलाइंस हैं इस स्कीम की, कैसे अप्लाई करना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट की चेकलिस्ट है, तो वो सब गाइडलाइंस आपको सेकंड पार्ट में कवर कराऊंगा, नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगा। तो agri infra fund scheme क्या है? एग्री इंफ्रा फंड जो स्कीम है वो 15 मई 2020 को हमारे finance minister जी ने लॉन्च किया था। याद रखिए 15 मई 2020 हमारा प्योर lockdown का टाइम था, COVID अभी स्टार्ट ही हुआ था, तो उस टाइम COVID के रिलीफ पैकेजेस भी बैक टू बैक अनाउंस कर रही थी गवर्नमेंट। तो उसी समय रिलीफ पैकेजेस के बीच में एग्री इंफ्रा फंड के बारे में अनाउंसमेंट किया गया। तो एग्री इंफ्रा फंड में हमारे गवर्नमेंट ने 1 लाख करोड़ के फंड्स, 1 लाख करोड़ के फंड्स को एग्रीकल्चर के इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट में डालने का प्लान बनाया। कितना? 1 लाख करोड़ का टोटल फंड डालने का प्लान बनाया। किसमें? एग्रीकल्चर के रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर में, कि जो पर्सन, जो एंटिटीज या जो एजेंसीज, लोकल बॉडीज एग्रीकल्चर के साथ रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करेंगी, वो नेक्स्ट वीडियो में एलिजिबल प्रोजेक्ट्स के बारे में समझेंगे कि क्या है क्या नहीं, तो उनको इसकी सहायता दी जाएगी। तो उसकी सहायता कैसे मिलेगी वो हम जानेंगे अभी कुछ ही देर में। तो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना है, तो इस स्कीम को लाने का मोटिव क्या था, क्यों लाया गया इस स्कीम को, रैशनल क्या है इस स्कीम का, देखिए ध्यान से आपको समझना पड़ेगा। पहले समझिए, देखिए 58% जो भारत की पॉपुलेशन है वो डिपेंड करती है एग्री इनकम के ऊपर। तो majority of people of India जो है वो एग्री इनकम पे डिपेंड करते हैं। ये डाटा मैंने कहाँ से लिया? ये डाटा इनके ही सर्वे से लिया है जो इन्होंने इस स्कीम की बैकग्राउंड में डाला है। तो हमारे जो भारत के कुल किसान हैं, उन किसानों में से 85% जो किसान हैं उनके पास भारत की कुल, कुल 45% एग्री लैंड है। तो मतलब आप इसमें ये बताना चाह रहे हैं कि देखिए अगर भारत में 100 किसान हैं तो उनमें से 85% किसान ऐसे हैं जिनके पास सिर्फ 45% ही एग्री लैंड है पूरे भारत की, जिसपे खेती हो सकती है। और जो बाकी 15% किसान हैं वो 55% ऑफ द एग्री लैंड होल्ड करते हैं भारत की। तो मतलब डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, अ, कि, किसानों के बीच में कॉम-, मतलब समान अंतर नहीं है। किसान बहुत छोटी-छोटी होल्डिंग वाले किसान बहुत ज्यादा हैं, स्मॉल होल्डिंग्स वाले किसान बहुत ज्यादा हैं, जिनके पास मतलब स्मॉल होल्डिंग का मतलब लेस देन 2 हेक्टेयर्स ऑफ लैंड हो।
तो अगर किसान छोटी होल्डिंग वाला है, छोटा किसान है, गरीब किसान है, तो उसकी मार्केट में बार्गेनिंग पावर भी कम है, उसकी मार्केट में रीच भी कम है, क्योंकि वो अपना ही खर्चा मैनेज नहीं कर पाता, तो वो आगे का बिजनेस बढ़ाने का, लेटेस्ट इनोवेशन के तरीके का, अपनी फसल को और ज़्यादा क्वालिटी वाला बनाने का, और ज़्यादा आगे मार्केट में अपनी फसल को बेचने का, एक्सप्लोर करने का, कंपटीशन लड़ने का, बार्गेनिंग करने का, ये सब पावर तो उसके पास आएगी नहीं। तो आप समझ पा रहे हैं ना कि ये एक प्रॉब्लमेटिक एरिया है India के लिए। तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर कनेक्ट करता है Farmers को मार्केट के साथ, इंफ्रास्ट्रक्चर तो काफ़ी वाइड कंसेप्ट आ गया कि उसमें आप लगा लीजिए कि स्टोरेज कैपेसिटीज भी आ गई, वेयर हाउस भी आ गया, लॉजिस्टिक्स भी आ गई। तो इंफ्रास्ट्रक्चर जो Farmers को मार्केट में कनेक्ट करता है वो बहुत अंडर डेवलप्ड है भारत के अंदर। आपको भी पता है कि अंडर डेवलप्ड है, पूरा डेवलप्ड नहीं है, या लो है, क्वालिटी लो है। तो उसकी वजह से क्या माना जा रहा है कि भारत की लगभग जितनी फसल उपजती है, जितनी फसल निकलती है, उससे उसकी अराउंड 15 से 20 परसेंट फसल जो इंफ्रास्ट्रक्चर की कनेक्टिविटी ना होने की वजह से गोदामों में सड़ जाती है, बर्बाद हो जाती है, पहुंच ही नहीं पाती जहां पे चाहिए होता है उसको। जबकि इंटरनेशनल मार्केट में ये खराब होने की दर सिर्फ 5 से 15 परसेंट है, जबकि India में ये बहुत ज़्यादा दर है खराब होने की फसल, राइट। चौथी बात यह है कि प्राइवेट लोग, प्राइवेट जो इन्वेस्टर्स हैं वो एग्रीकल्चर सेगमेंट को डिक्लाइन कर रहे हैं, जबकि एग्रीकल्चर सेगमेंट्स में काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट्स की ज़रूरत है, बट फिर भी वो एग्रीकल्चर की इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर ध्यान नहीं दे रहे और प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स इसके अंदर रिड्यूस हुई हैं साल दर साल। और रिड्यूस होने का मतलब यह है कि इन्वेस्टर्स को कॉन्फिडेंस नहीं है भारत के एग्रीकल्चर सेक्टर में। और इसका मतलब दूसरा ये भी है कि देखिए एग्रीकल्चर सेक्टर को चलाना तो है ही, क्योंकि मेजर पॉपुलेशन इसके ऊपर डिपेंडेंट है। तो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स कम होने के का मतलब ये हो गया कि गवर्नमेंट को अपनी इन्वेस्टमेंट से ज़्यादा करनी पड़ रही है नेचुरली। तो गवर्नमेंट क्या चाहती है, आजकल आप देख ही रहे हैं प्राइवेटाइज कर रही है सारी चीज़ों को, तो गवर्नमेंट चाहती है कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट एग्रीकल्चर सेगमेंट में भी बढ़े और हमारा हमारा जो रेवेन्यू है इसके ऊपर कम खर्च हो, राइट। तो इन्हीं सब चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए, इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान रखते हुए एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड की फैसिलिटी दी गई ताकि जो गरीब किसान हैं उनको मार्केट की कनेक्टिविटी मिल पाए, उनकी बार्गेनिंग पावर बढ़ पाए, वो ज़्यादा क्वालिटी प्रोड्यूस कर सकें, इनोवेशन ला सकें, इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर डेवलप हो, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स इंकरेज हो एग्रीकल्चर सेगमेंट में। यही सब मोटिव्स हैं इस स्कीम के और यही सब एलिजिबल प्रोजेक्ट्स आप पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में भी। तो अब हम इस फीचर, इस स्कीम की कुछ और बातें जान लेते हैं कि ये जो स्कीम है ये फाइनेंशियल सपोर्ट दे रही है ताकि हम एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट्स कर पाएँ, राइट। तो इसके कुछ benefits में जैसे Interest subvention का बेनिफिट है। Interest subvention मतलब Interest में जो छूट मिलती है, ब्याज दर आपको कम लगेगी, क्रेडिट गारंटी आपको मिलेगी लोन के पीछे, गवर्नमेंट गारंटी देगी लोन के लिए, तो वो आपको नेक्स्ट स्लाइड्स में पूरी डिटेल आपको मैं दे दूंगा। तो जो ये स्कीम है ये ऑपरेशनल है 2020-21 से लेके 2032-33 तक।
सिर्फ इस पीरियड तक ही ऑपरेशनल है। और जो आपका लोन इसके इस स्कीम के अंडर आप सैंक्शन करेंगे as a credit manager, as a banker, तो आपका जो वो लोन है वो मैक्सिमम 2025-26 तक डिसबर्स हो जाना चाहिए। 2025-26 तक डिसबर्स होना चाहिए, यानी कि 31/3/2026 तक ये डिसबर्स हो जाना चाहिए। ये पहले 2029-30 तक होती थी स्कीम, बाद में इसको एक्सटेंड कर दिया गया, तो हो सकता है आगे चल के भी इसको एक्सटेंड कर दिया जाए, but as on date position इसकी यही है। तो 2025-26 से लेके 2032-33 तक के बीच में सेवन इयर्स का गैप है, सेवन इयर्स का गैप है। और वो सेवन इयर्स का गैप क्यों है वो मैं आपको अगली स्लाइड में समझाता हूँ। देखिए, अब की benefits के बारे में डिस्कशन करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए, क्या benefits है इस स्कीम के अंदर। तो सबसे पहला बेनिफिट इसका ये है कि इसके अंदर आपको Interest दर में छूट मिलती है। कितने परसेंट की? तीन परसेंट की छूट मिलती है। तीन परसेंट आपको ब्याज कम लगेगा। अगर आपको कोई बैंक आठ नौ परसेंट का ब्याज लगा रहा है तो नेटशल में आपको ब्याज का खर्चा कितना पड़ेगा? छह परसेंट का ब्याज का खर्चा पड़ेगा। और तीन परसेंट ब्याज के खर्चे का बेनिफिट गवर्नमेंट देगी, गवर्नमेंट पे करेगी ये तीन परसेंट का ब्याज। तो वो एक लाख करोड़ के अंदर ही ये सारा उन्होंने सोच के डाला हुआ है। तो तीन परसेंट का बेनिफिट पे करेगी। कितने साल तक पे करेगी? सेवन ईयर्स तक पे करेगी। सात साल तक आपको ये बेनिफिट मिलेगा गवर्नमेंट की तरफ से। और कितने अमाउंट तक के लोन के लिए मिलेगा? दो करोड़ तक के लोन के लिए मिलेगा आपको। अगर आप दो करोड़ तक का लोन लेते हैं तो आप लोन चाहे पंद्रह साल का लें, चाहे बीस साल का लें, चाहे दस साल का लें, वो बैंक की मर्जी है। पर गवर्नमेंट की तरफ से जो आपको Interest के दर में छूट दी जाएगी, Interest का जो बेनिफिट दिया जाएगा, वो तीन परसेंट का बेनिफिट सात साल के लिए दिया जाएगा। अगर मान लीजिए आप लोन पांच करोड़ का अप्लाई करते हैं तो तब भी आपको जो बेनिफिट मिलेगा वो सिर्फ दो करोड़ तक की अमाउंट के लोन के लिए मिलेगा। और दो करोड़ से जितना ज्यादा आप लोन लेंगे उसके ऊपर आपको कोई Interest का बेनिफिट नहीं मिलेगा। आप समझ रहे हैं? आपने मान लीजिए पांच करोड़ का लोन बैंक से सैंक्शन करवा लिया, तो आपको जो Interest दर में छूट मिलेगी तीन परसेंट की, वो दो करोड़ तक मिलेगी। और दो करोड़ से ऊपर जो अमाउंट है, यानी कि तीन करोड़ जो बैलेंस बच गया, उस तीन करोड़ के ऊपर आपको कमर्शियल रेट ऑफ Interest लगेगा, नॉर्मल रेट ऑफ Interest लगेगा। उसके अंदर गवर्नमेंट आपको कोई बेनिफिट नहीं देगी। फर्दर ये सिर्फ बेनिफिट आपको सेवन ईयर्स के लिए अवेलेबल है, सिर्फ नहीं है, सेवन ईयर्स बहुत होते हैं, सात साल के लिए बेनिफिट अवेलेबल है। अब आप पूछेंगे कि ये तीन परसेंट का जो Interest का subvention का बेनिफिट है, अब ये कैसे मिलेगा हमें? ये आपके अकाउंट में क्वार्टरली क्रेडिट कर दिया जाएगा, आपके अकाउंट में इसको क्रेडिट कर दिया जाएगा। आप ये मत समझिएगा कि बैंक आपको चार्ज ही उतना कम करेगा, ऐसा नहीं है कि चार्ज आपको नौ परसेंट करेगा, जैसे नौ परसेंट रेट अगर अप्रूव्ड है तो नाइन परसेंट चार्ज करेगा, तीन परसेंट आपके खाते में गवर्नमेंट से जब ग्रांट आ जाएगी तो वो उसको क्रेडिट कर दिया जाएगा आपके अकाउंट में, राइट। तो आगे मैंने इसी लाइन को एक्सप्लेन किया है कि अगर बैंक डिसाइड करता है कि मैं ज़्यादा लोन दूं या ज़्यादा टेन्योर का लोन दूं, तो तब भी आपको जो बेनिफिट है वो सिर्फ दो करोड़ तक की अमाउंट के लिए मिलेगा और सेवन ईयर्स के लिए मिलेगा। बाकी बैंक की मर्जी है कि बैंक ने दस साल का लोन देना हो, पंद्रह साल का देना हो, दो करोड़ का देना हो, तीन का देना हो, चार का देना हो, पर बेनिफिट रिस्ट्रिक्टेड है।
समझ गए आप इस चीज़ को? उसके बाद बात करते हैं कि आपको CGTMSE cover मिलेगा इस स्कीम के अंदर दो करोड़ तक का। याद रखिए इस स्कीम के डॉक्यूमेंट में, एग्री इंफ्रा फंड के डॉक्यूमेंट में इसको अभी दो करोड़ तक ही लिखा हुआ है, जब जबकि आप जानते ही हैं कि CGTMSE पांच करोड़ तक एक्सटेंड हो चुका है, पर इस पॉलिसी के टेक्स्ट में इस, इसका बेनिफिट अप टू टू करोड़ तक की लोन की गारंटी के लिए ही है। वो बिल्कुल CGTMSE गाइडलाइंस आपके लिए अप्लाई होंगी। अगर आपको एज अ क्रेडिट मैनेजर आपके पास इसका लोन आता है तो आप दो करोड़ तक के लोन के लिए जब CGTMSE cover आपको मिलना ही है, CGTMSE के अंडर ही मिलना है, उसके लिए आपको कोई सेपरेट एप्लीकेशन नहीं लगाना, CGTMSE कोई एप्लीकेशन जाना है, तो वो दो करोड़ के लोन के लिए जो CGTMSE benefit है आप में, आप उस समय CGTMSE guidelines ही अप्लाई करेंगे साथ के साथ, राइट। समझ गए आप इस चीज को? तो जो CGTMSE के बारे में है कि एक इंटरेस्टिंग चीज ये है कि जो CGTMSE की हेफ्टी फीस होती है, जो एक डेढ़ परसेंट कितनी परसेंट फीस होती है, जो वो फीस इस केस में एग्री इंफ्रा फंड के अंदर जब आपका केस आएगा तो उस फीस को गवर्नमेंट पे करेगी। देखिए क्लाइंट बोरोवर से रिकवरी नहीं की जाएगी। नॉर्मल CGTMSE में तो आप फीस बोरोवर से रिकवर करते हैं, तो इस केस में वर्किंग कैसे रहेगी, पहले बैंक इसको पे करेंगे फीस को अपनी पॉकेट से, देन उसकी रीइंबर्समेंट लेंगे गवर्नमेंट से। समझ गए इस चीज को? गवर्नमेंट से रीइंबर्समेंट लेके पहले खुद पे करके, बोरोवर पे नहीं करेगा इस फीस को। बोरोवर नॉर्मल प्रोसेसिंग फीस जो बैंक को पे करनी है वो करेगा, CGTMSE फीस नहीं पे करेगा इसके अंदर, ठीक है। और ये तो बता दिया कि अप टू टू करोड़ लोन तक के लिए तो CGTMSE cover है। CGTMSE cover नॉर्मली कितना होता है, पचहत्तर परसेंट। तो अगर दो करोड़ से ज्यादा का लोन बैंक ने देना हो, बैंक दे तो सकता है ये दो करोड़ से ज्यादा का लोन, तो उस केस में उन्होंने लिख दिया कि बैंक कोलेटरल सिक्योरिटी ले सकता है, अपने को सिक्योर कर सकता है दो करोड़ से ऊपर अमाउंट के लिए। अप टू दो करोड़ तक तो CGTMSE की कवर के अंदर ही करना पड़ेगा। समझ गए आप? उसके बाद पॉइंट है कि कितने टाइम का लोन दिया जाए इस स्कीम के अंदर। देखिए इस स्कीम में इस तरह से डिफाइंड नहीं है कि आपको शॉर्ट टर्म कितना देना है, लॉन्ग टर्म कितना देना है, जबकि जो इस स्कीम की इसेंस है, इस स्कीम की जो मेन इसेंस है वो कैपेक्स टर्म लोन की इसेंस है कि आप कैपेक्स टर्म लोन दें, एसेट बनाने के लिए टर्म लोन दें, कोई वेयर हाउस बनाने के लिए, कोई पैकेजिंग यूनिट बनाने के लिए, कोई सॉर्टिंग ग्रेडिंग यूनिट बनाने के लिए, तो वेयर हाउसिंग मतलब capex type of term loan दे। हालांकि कोई शॉर्ट टर्म CCOD लिमिट के ऊपर भी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है एज सच, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। जो टर्म लोन आप देंगे उस टर्म लोन का जो मैक्सिमम रीपेमेंट पीरियड होगा वो सेवन ईयर्स होगा। तो तभी तो यहाँ पे पीरियड यहाँ पे डिफाइन कर रखा है सेवन ईयर्स का गैप, क्योंकि टर्म लोन अगर आप इकतीस तीन छब्बीस तक डिसबर्स करेंगे मैक्सिमम, तो मैक्सिमम कितना दे सकते हैं आप टर्म लोन? सात साल का टर्म लोन दे सकते हैं। तो सात साल का टर्म लोन देंगे तो दो हज़ार बत्तीस तैंतीस तक जाके सात साल पूरे हो जाएंगे, तो वो खत्म हो जाएगा टर्म लोन। तो वहां तक ही स्कीम चलाने की इनकी वो है आकांक्षा है।
तो सेवन ईयर्स तक का टर्म लोन आप दे सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा देना है तो आप दे सकते हैं, मैंने पहले भी आपको समझाया, पर आपको बेनिफिट जो है वो सिर्फ सात साल तक ही मिलेगा इस स्कीम का। तो इस सात साल के टर्म लोन में आप मॉरेटोरियम भी ऑफर कर सकते हैं। मॉरेटोरियम आप इसमें स्कीम में कहीं कहीं लिखा है कि मॉरेटोरियम की कोई वो मिनिमम की कोई लिमिट नहीं है, पर एक जगह पे लिखा था कि मिनिमम छह महीने का मॉरेटोरियम तो देना ही चाहिए आपको, और मैक्सिमम आप दो साल का मॉरेटोरियम दे सकते हैं। तो ये दो, ये मॉरेटोरियम सात साल के पीरियड में इंक्लूडेड है, इससे अलग नहीं है। अगर मान लीजिए आपने किसी को एक करोड़ का टर्म लोन सात साल के लिए सैंक्शन किया और उसमें आपने दो साल का मॉरेटोरियम दे दिया, तो सात माइनस दो पांच साल, तो बाकी के पांच सालों में उस एक करोड़ की रीपेमेंट होगी, राइट। तो इसी वजह से वो लास्ट डिसबर्समेंट वाला फंडा जो मैंने आपको ऑलरेडी पिछली स्लाइड में समझा दिया, वो यहाँ पे पॉइंट मैंने लिख दिया है। नेक्स्ट स्लाइड में क्या है, देखिए हम जब कोई term loan capex term loan disburse करते हैं, हम बोलते हैं कि प्रमोटर भी अपना कंट्रीब्यूशन दे, मिनिमम प्रमोटर कितने परसेंट डालेगा। तो इसमें इन्होंने साफ कर दिया कि प्रमोटर्स का मिनिमम कंट्रीब्यूशन मिनिमम दस परसेंट चाहिए, ज़्यादा भी ले सकते हैं आप, यहाँ पे सिर्फ ध्यान रखिए मिनिमम की बात हो रही है। पर मैंने बैंक्स की पॉलिसीज में यूजली देखा है तो बैंक पच्चीस परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन जो उनकी स्टैंडर्ड गाइडलाइंस हैं वही मांगते हैं इसके अंदर। एक बड़ा इंटरेस्टिंग बेनिफिट है इस स्कीम का। क्या बेनिफिट है कि ये स्कीम एक top-up scheme है। top-up scheme का क्या मतलब है कि अगर आपको गवर्नमेंट की किसी और स्कीम के अंदर कोई एक्स वाई जेड बेनिफिट होता है, ठीक है, तो उस एक्स वाई जेड बेनिफिट को ये स्कीम डिक्लाइन नहीं करेगी। आप वो एक्स वाई जेड बेनिफिट भी लीजिए और इस स्कीम के अंदर मिलने वाले benefits भी लीजिए, तो दोनों आप अवेल कर सकते हैं। ये बेनिफिट, ये स्कीम top-up scheme है, यानी कि उन स्कीम्स के ऊपर एक स्कीम है, उसके top-up scheme है, उसके ऊपर एक स्कीम है, उन स्कीम्स को खत्म नहीं कर देती ये चीज, ठीक है। तो कुछ अदर स्कीम्स के मैं आपको बता देता हूँ जिनके अंदर यानी ज़्यादातर आपको सब्सिडीज के बेनिफिट मिलते हैं। जैसे मिद स्कीम है, मिद स्कीम है mission for integrated development of horticulture. कि हॉर्टिकल्चर यानी कि जो फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और फ्लावर्स की खेती बाड़ी है उसको डेवलप करने के लिए जो गवर्नमेंट ने प्रोजेक्ट्स लगाने के लिए अप्रूव किए हैं, उनके अंदर जो सब्सिडी benefits हैं वो मिद स्कीम के अंदर आते हैं। P M F M E scheme है, Pradhan Mantri formalisation of micro food processing enterprise scheme. Formalisation का मतलब है कि उनको लिखित में लेके आना, उनको स्टैंडर्डाइज करना कि जो माइक्रो फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स हैं जो किताबों के बाहर काम करते हैं, जो रजिस्टर ही नहीं कराते खुद को, पर देश के लिए इंपॉर्टेंट है, एम्प्लॉयमेंट बहुत देते हैं, उनको फॉर्मलाइज करना, उनको ल्यूक्रेटिव ऑफर देना कि भाई आप अपने आप को किताबों में लेके आइए, अपना रजिस्टर कीजिए, अपना काम बैंकों के थ्रू कीजिए, तो ये वो स्कीम है। तमाम स्कीम आ गई कि सब mission on सब mission on agriculture mechanisation, मतलब अगर आप एग्रीकल्चर मशीनरी वगैरह बाय करते हैं तो उसके ऊपर कोई सब्सिडी वगैरह का बेनिफिट। गोबर धन स्कीम, तो गोबर धन क्या है, वही काउडंग जो होता है, कैटल वेस्ट, एग्री वेस्ट या ऑर्गेनिक वेस्ट को यूज करके बायोगैस बनाने के लिए आपको सब्सिडीज वगैरह या कुछ कुछ benefits ऑफर किए जाते हैं। तो देखिए जो ये प्रोजेक्ट्स आप इनमें कर रहे हैं तो मोटा मोटा बात यह है कि ये प्रोजेक्ट्स आपके एग्री इंफ्रा फंड में भी benefits लेने के लिए एलिजिबल हैं, तभी इन स्कीम्स का मैं मेंशन कर रहा हूँ यहाँ पे। तो अगर आप इन स्कीम्स के अंदर बेनिफिट ले रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप एग्री इंफ्रा फंड के अंदर बेनिफिट नहीं ले सकते। आप ये भी बेनिफिट लीजिए और एग्री इंफ्रा फंड के अंदर जो बेनिफिट अवेलेबल है वो भी लीजिए। तो गवर्नमेंट ने इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रख के ये स्कीम पूरी डिजाइन की है। नेक्स्ट है जैसे प्रधानमंत्री किसान सिंचाई स्कीम। तो आपको सिंचाई के साधन डेवलप करने के लिए, अगर आप सिंचाई के साधन डेवलप कर रहे हैं खेती खेती खेत में कि पानी अच्छे से पहुंच सके, कोई जहाँ पे व्यवस्था नहीं है सिंचाई के साधन की, नहर नहीं है कोई आसपास, पानी नहीं है, तो वहाँ पे सिंचाई अवेलेबल करवाना, तो ऐसी स्कीम्स के अंदर जो benefits दिए जाते हैं वो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंदर आते हैं। देन कुछ स्कीम है एएमआई स्कीम है, एग्री मार्केटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की, जैसे स्टोरेज कैपेसिटी बढ़ाना, मतलब मार्केटिंग को डेवलप करना। मार्केटिंग में आपकी पैकिंग ग्रेडिंग भी आ जाती है, स्टोरेज भी आ जाती है, लॉजिस्टिक्स भी आ जाता है। तो मार्केटिंग को, इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के अंदर जो स्कीम है वो एएमआई स्कीम के अंदर आती है। पैक्स एज एमएससी, ये एक थोड़ा सा अलग चीज़ है, इसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ, जिसमें आपको एलिजिबल बोरोवर्स और एलिजिबल प्रोजेक्ट्स की डिटेल समझाऊंगा। तो प्राइमरी एग्री कोऑपरेटिव सोसाइटी होती है, उनको मल्टी सर्विस सोसाइटीज के अंदर टर्न करना है, मल्टी सर्विस सेंटर के अंदर टर्न करना है कि जो वो एक ऑब्जेक्टिव के ऊपर काम कर रहे हैं उनको ये टर्न करना है कि वो मल्टीपल ऑब्जेक्टिव्स के ऊपर काम कर पाए और आधुनिक तरीके से काम कर पाए। तो इसको प्रमोशन करने के लिए जो पर्सन वर्क करेगा वो इस स्कीम के अंडर आएगा। देन है आर के वी वाई, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, कि कृषि विकास के लिए नाम से ही क्लियर है, उसके लिए आपको बेनिफिट दिया जाता है। पीएम कुसुम, पीएम कुसुम मतलब है कि रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स, यानी कि सोलर प्लांट लगाना फील्ड में, ताकि बिजली की खपत जो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स से ज़्यादा जनरेट की जा सके। तो ऐसे प्रोजेक्ट में अगर किसान लगाता है अपने खेतों में कि बिजली से अपनी सिंचाई चला रहा है सारी, तो बिजली से ही अपना काम कर रहा है और सोलराइजेशन से सॉरी काम कर रहा है, तो उसको कुछ benefits मिलेंगे। तो इसको बोलते हैं प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान योजना। पीएमईजीपी के बारे में तो आपको पता ही है, काफी लोगों ने सुन रखा होगा, प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम। तो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए जो माइक्रो यूनिट्स एस्टेब्लिश किए जाते हैं तो उनके लिए ये बेनिफिट अवेलेबल होता है। तो काफ़ी इन स्कीम्स में आपको कैपेक्स सब्सिडी दी जाती है कि जो आप मशीनरी वगैरह में इन्वेस्ट करते हैं उनके अंदर आपको कैपिटल सब्सिडी मिलेगी। तो जो कैपिटल सब्सिडी आपको मिलेगी तो उसके अंदर इस स्कीम में ये, अब ये मैं यहाँ से अपनी agri infra fund scheme की बात कर रहा हूँ कि तो जो कैपिटल सब्सिडी आपको मिलेगी अंदर अदर स्कीम्स जो ऊपर मेंशन की हैं या और भी कोई हो सकती हैं, तो उनको आपके प्रमोटर कंट्रीब्यूशन में काउंट किया जा सकता है। अब मान लीजिए आपको कोई मशीनरी आपने बाय की है, कोई वेयर हाउस लगाया, तो मार्केटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम के अंदर आपको मान लीजिए दस परसेंट कैपिटल सब्सिडी मिल गई, तो मशीनरी का दस परसेंट गवर्नमेंट ने सब्सिडी दे दी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने रिक्वायरमेंट क्या रखी थी कि दस परसेंट प्रमोटर अपना मार्जिन कंट्रीब्यूट करेगा, तो अगर गवर्नमेंट ने दस परसेंट सब्सिडी दे दी तो ये रिक्वायरमेंट फुलफिल मानी जाएगी, ये हमारी रिक्वायरमेंट पूरी मानी जाएगी।
राइट। तो ये उन्होंने बेनिफिट इसके अंदर एडिशनल दिया है। नेक्स्ट हम बेनिफिट समझते हैं इस स्कीम का, फीचर समझते हैं कि इसमें Interest रेट की सीलिंग है, Interest रेट की कैपिंग है कि एक प्राइवेट सेक्टर, मतलब प्राइवेट सेक्टर या गवर्नमेंट सेक्टर बैंक्स कितना रेट ऑफ Interest आपसे चार्ज कर सकते हैं, और वो सारे रेट ऑफ Interest उनकी वेबसाइट पे अपलोडेड भी हैं। तो ट्रांसपेरेंसी खूब है और रेट ऑफ Interest पे कंट्रोल है, कोई बैंक आपको hefty rate of interest charge नहीं कर सकता। तो जो मोस्ट प्राइवेट बैंक्स हैं उन्होंने nine percent rate of interest पे एग्री किया है, तो nine percent rate of interest आप समझ रहे हैं कि इसके ऊपर तीन परसेंट का बेनिफिट मिलेगा, तो नेट में छह परसेंट ब्याज का खर्चा पड़ेगा आपको। तो इसका स्प्रेड जो डिसाइड किया वो छह महीने के M C L R plus one percent के ऊपर डिसाइड किया मैक्सिमम। ये जो नाइन परसेंट है ये मैक्सिमम रेट ऑफ Interest है, इससे कम चार्ज करना चाहे बैंक सुओ मोटो तो चार्ज कर सकते हैं, ये मैक्सिमम रेट ऑफ Interest है, ठीक है। तो कई ग्रामीण और कोऑपरेटिव बैंक्स जो हैं वो चार परसेंट भी Interest चार्ज कर रहे हैं। छोटे छोटे बैंक्स, रूरल बैंक्स जो होते हैं वो चार परसेंट तक भी चार्ज कर रहे हैं, यानी कि चार माइनस तीन एक परसेंट ब्याज के ऊपर भी आपको लोन मिल जाएगा। तो मैं आपको एक वेबसाइट पे इनकी दिखाता हूँ। देखिए ये इनकी वेबसाइट है, अगर आप इस वेबसाइट पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको Interest रेट का टैब मिलेगा। इसके ऊपर अगर आप क्लिक करेंगे तो देखिए आपको ये रेट ऑफ Interest अलग-अलग बैंकों के नाम पे ये रेट ऑफ Interest साइट पे आ गए कि ये बैंक कितने कितने रेट ऑफ Interest को चार्ज करेंगे। तो इस तरह से ये लिस्ट पूरी अपडेट यहाँ पे होती रहती है और हर एक बैंक के साथ इनका मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग भी साइंड रहता है, राइट। तो क्योंकि ये स्कीम का बेनिफिट सिर्फ दो करोड़ तक के लोन्स के लिए ही अवेलेबल है, तो उन्होंने बैंकों को एक ऑप्शन दे दिया कि जो ये Interest की कैपिंग है कि आप इतना ही रेट चार्ज कर सकते हो, ये आप दो करोड़ तक के लिए ही रखो, ये आप दो करोड़ तक के लिए ही रखो। अगर आप दो करोड़ से ज्यादा का लोन दे रहे हो तो आप अपनी मर्जी से जितना रेट ऑफ Interest चार्ज करना चाहें कर सकते हैं, क्योंकि जो गवर्नमेंट की स्कीम है उसका बेनिफिट दो करोड़ तक के लोन के लिए ही दिया जाता है, राइट। अगर बैंक ज्यादा लोन देना चाहें तो वो ज्यादा लोन के ऊपर ज्यादा rate of interest, excess amount के ऊपर ज्यादा रेट ऑफ Interest चार्ज कर सकते हैं, पर जो ये सिर्फ दो करोड़ का अमाउंट रहेगा, दो करोड़ के ऊपर वो ज्यादा रेट ऑफ Interest चार्ज नहीं कर सकते, कैपिंग के हिसाब से चार्ज कर सकते हैं, यानी कि ड्यूल रेट ऑफ Interest का फंडा उनको लगाना पड़ेगा। नेक्स्ट, इसके अंदर जो benefits हम हमने डिस्कस किए हैं Interest subvention का या CGTMSE का, वो एलिजिबल प्रोजेक्ट को ही बेनिफिट मिलता है। कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जो एलिजिबल होने चाहिए, उन्हीं प्रोजेक्ट्स के ऊपर ये benefits दिए जाते हैं। और ये जो बेनिफिट है ना, ये वन लोकेशन के ऊपर बेस्ड benefits हैं, लोकेशन के benefits हैं। यानी कि फॉर एग्जांपल मिस्टर ए हैं, मिस्टर ए लुधियाना में काम कर रहे हैं और लुधियाना के अंदर उन्होंने बोला कि भाई ये तो बढ़िया चीज़ है कि बेनिफिट मिलता है गवर्नमेंट की तरफ से इतना ब्याज का, तो मैं तो लुधियाना में ही दस प्रोजेक्ट खोल देता हूँ, लुधियाना में ही कर देता हूँ और लुधियाना में ही हर एक प्रोजेक्ट का अलग अलग बेनिफिट ले लेता हूँ। तो गवर्नमेंट सोचेगी कि यार ये तो फिर सारे प्रोजेक्ट लुधियाना में डेवलप हो जाएंगे। हमारा मोटिव क्या था कि गरीब से गरीब किसानों तक इंफ्रास्ट्रक्चर पहुंचे, तो हर एक लोकेशन में इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, हर एक लोकेशन में पहुंचना चाहिए। अगर लोकेशंस में इंफ्रास्ट्रक्चर डिफरेंट डिफरेंट में नहीं पहुंचा, एक सिंगल जगह पे कॉन्सेंट्रेटेड हो गया, तो हमारी स्कीम का पर्पस डिफीट हो जाएगा बहुत बड़ा।
तो इस वजह से गवर्नमेंट ने इस स्कीम को बोल दिया कि आप एक लोकेशन पे एक प्रोजेक्ट का ही बेनिफिट ले सकते हैं। ये जो दो करोड़ का CGTMSE का Interest subvention का बेनिफिट है वो एक लोकेशन में एक प्रोजेक्ट के लिए ही ले सकते हैं। अगर आप इसमें बोरोवर वाइज क्लासिफिकेशन नहीं है कि बोरोवर भी डिफरेंट होना चाहिए, याद रखिए ये चीज ध्यान रखिए, बोरोवर चाहे सेम ही हो, पैन नंबर सेम ही हो, पर आपने अगर एक एलिजिबल प्रोजेक्ट लगाया तो वो ए, आपको एक लोकेशन में एक ही प्रोजेक्ट का बेनिफिट मिलेगा। अगर आपने एक लोकेशन में पचास प्रोजेक्ट खोल दिए तब भी आपको सिर्फ एक प्रोजेक्ट के ऊपर ही बेनिफिट मिलेगा, बाकी उनचास प्रोजेक्ट्स जो होंगे उनके ऊपर आपको कोई भी बेनिफिट नहीं दिया जाएगा। ठीक है, तो if one decide to start multiple projects in one location then no separate benefit shall be given as it will be counted location based only. खाली लोकेशन के ऊपर काउंटिंग होनी है। बट अगर कोई पर्सन मल्टीपल प्रोजेक्ट्स सेटअप करता है सेपरेट सेपरेट लोकेशंस में, तो हर एक प्रोजेक्ट के ऊपर उसको बेनिफिट दिया जाएगा, हर एक प्रोजेक्ट के ऊपर बेनिफिट दिया जाएगा, प्रोवाइडेड लोकेशन सेपरेट होनी चाहिए। इसमें बोरोवर सेपरेशन का कोई क्लॉज नहीं है। सेकेंडली, जो प्राइवेट एंटिटीज हैं आपके और मेरे जैसे पर्सन, जो प्राइवेट एंटिटीज हैं, जो गवर्नमेंट और लोकल बॉडीज नहीं है, वो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में समझाऊँगा कि एलिजिबल बोरोवर्स कौन होते हैं। उसमें आप पाएँगे कि लोकल बॉडीज, स्टेट एजेंसीज भी एलिजिबल बोरोवर्स में आती हैं। तो जो प्राइवेट एंटिटीज होती हैं उनको ये बेनिफिट अप टू मैक्सिमम पच्चीस प्रोजेक्ट्स तक दिया जाएगा। यानी कि एक बोरोवर मैक्सिमम जो पच्चीस प्रोजेक्ट्स डिफरेंट, वो भी पच्चीस प्रोजेक्ट्स कहाँ पे, डिफरेंट डिफरेंट पच्चीस लोकेशंस पे लगे होने चाहिए। एक लोकेशन पे तो एक का ही बेनिफिट मिलना है, तो पच्चीस प्रोजेक्ट तक वो बेनिफिट ले सकता है। बल्कि जो लोकल बॉडीज हैं या गवर्नमेंट बॉडीज हैं उनके ऊपर ऐसी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। प्राइवेट एंटिटीज के ऊपर, प्राइवेट Entrepreneurs के ऊपर ये पच्चीस प्रोजेक्ट्स की कैपिंग है। समझ गए आप? अब ये सवाल पैदा होता है कि ये लोकेशन कैसे डिफाइन की जाए, ये कैसे पता लगे कि यार ये लोकेशन डिफरेंट हो गई। वो पर्सन तो बहुत बहस सकता है कि यार ये तो लोकेशन सेपरेट है, ये तो ये विलेज पड़ता है, वो विलेज पड़ता है। तो देखिए गवर्नमेंट ने दो हज़ार अठारह में एक local government directory code launch किया था। अगर आपको नहीं पता तो प्लीज आप गूगल जाके सर्च करें लोकल गवर्नमेंट directory code. उसके अंदर देखिए वर्ड से क्लियर है, लोकल, जो लोकल लेवल पे गवर्नमेंट है, जो लोकल लेवल पे गवर्नमेंट है उनकी कोडिंग की गई है, उनको एक यूनिक नंबर दिया गया है। तो यानी कि आपकी लोकल लेवल पे जो पंचायतें बैठती हैं, नगर निगम बैठती है, तो उन नगर निगमों, देखो देखिए बाउंड्री की तरफ ध्यान नहीं है, उन गवर्नमेंट, उन गवर्नमेंट्स को एक यूनिक नंबर एलोकेट किया गया है उनकी ट्रैकिंग के लिए। जैसे आपका पैन नंबर है, मेरा पैन नंबर है, मेरा आधार नंबर है, तो मेरे आधार नंबर से आप मेरा डाटा निकाल सकते हैं। ठीक है, एक कंपनीज, कंपनीज के केस में कंपनीज का सिन नंबर होता है, तो सिन नंबर्स को प्रॉब में डाला तो उनका सारा कच्चा चिट्ठा सामने आ जाता है। ऐसी गवर्नमेंट ने अपनी लोकल गवर्नमेंट्स के परफॉर्मेंस को, उनके काम को, उनकी चीजों को ट्रैक करने के लिए हर एक को एक यूनिक कोड एलोकेट कर दिए हैं। जैसे हर स्टेट को एक यूनिक कोड एलोकेट होता है, जैसे पंजाब के लिए सत्ताईस नंबर कोड है, तो ऐसे ही स्टेट वाइज कोड अलग हो गए, डिस्ट्रिक्ट वाइज क्लोज कोड अलग हो गए, ब्लॉक वाइज कोड अलग हो गए, तहसीलों के वाइज कोड अलग हो गए, विलेजेस के कोड अलग हो गए, नगर निगमों पंचायतों के कोड अलग हो गए। तो मतलब इस तरह से हर एक के कोड अलग अलग डिजाइन कर दिए गए हैं। जैसे ही आपका कोड चेंज हुआ, आपने मान लीजिए एक प्रोजेक्ट लगाया, एक पर्टिकुलर कोड में फॉल करता था लोकेशन, अब आप जो दूसरा प्रोजेक्ट लगा रहे हैं अगर वो उस कोड की जगह किसी और कोड में फॉल कर रहा है तो दैट मीन्स आपने लोकेशन चेंज कर ली है, ठीक है। तो लोकल गवर्नमेंट directory code से उस लोकेशन को आइडेंटिफाई किया जाएगा। ज्यादा समझना हो इसके बारे में तो गूगल पे जाके सर्च कर लीजिए। गूगल पे आपको आपके एरिया के भी लोकल कोड्स मिल जाएंगे कि आपके एरिया में कौन-कौन से कोड्स एलोकेट किए गए हैं अलग-अलग गवर्नमेंट्स को। इस स्कीम के अंदर कोई कैपिटल सब्सिडी का बेनिफिट नहीं है, वो आपने देख ही लिया होगा। Interest subvention और CGTMSE बेनिफिट है। क्यों नहीं है कैपिटल सब्सिडी का बेनिफिट? क्योंकि ये स्कीम एक top-up scheme है, तो जो बाकी स्कीमों के अंदर आपको कैपिटल सब्सिडी के बेनिफिट हो जाते हैं तो वो आप वहां से अवेल कीजिए और साथ में इसका भी बेनिफिट अवेल कीजिए, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे, आपको पता ही है एनपीए हो जाता है अकाउंट, स्टैंडर्ड सब स्टैंडर्ड होता है, S M A one zero three two, मतलब थ्री नहीं sorry S M A zero one two होता है। तो जो Interest subvention का, देखिए यहाँ पे खाली subvention की बात हो रही है, CGTMSE की बात नहीं हो रही। जो subvention का बेनिफिट है वो तभी तक मिलेगा आपको जब तक आपका अकाउंट स्टैंडर्ड है। जो आपने लोन दिया अगर वो स्टैंडर्ड कैटेगरी में चल रहा है तो subvention का बेनिफिट मिलता रहेगा आपको गवर्नमेंट से सात साल के लिए। पर अगर आपका अकाउंट डाउनग्रेड हो गया, मान लीजिए एस एम ए जीरो हो गया, एस एम ए वन हो गया, एनपीए हो गया, तो वो बेनिफिट ऑफ subvention आपको खत्म हो जाएगा। कितने टाइम के लिए खत्म हो जाएगा? जब तक वो आपका अकाउंट डाउनग्रेडेड रहेगा। जब आपका अकाउंट दोबारा स्टैंडर्ड बन जाएगा तो फिर ये बेनिफिट फिर से स्टार्ट हो जाएगा। तो फिर आप सोचेंगे कि सर मान लीजिए ये टाइमलाइन है, इसके अंदर ये अकाउंट स्टैंडर्ड था, इसके बीच में ये मान लीजिए एस एम ए टू हो गया, डाउनग्रेड हो गया, और यहाँ पे जाके फिर से स्टैंडर्ड हो गया, यहाँ तक तो Interest subvention मिल रहा था, यहाँ तक Interest subvention मिला नहीं, और यहाँ से फिर Interest subvention मिल गया, तो क्या ये लैप्स हो गया? क्योंकि उसने इस एस एम ए टू को ठीक करके वो बंदा मेच्योर हो गया, उसने अपना एस एम ए टू ठीक करके स्टैंडर्ड कर लिया अपने आप को, तो वो पिछला बेनिफिट गवा देगा। तो इसमें प्रावधान है कि अगर आपने अपना अकाउंट को अपग्रेड कर लिया, सो दोबारा से स्टैंडर्ड कर लिया, तो जो पीछे आपका लैप्स हुआ था वो भी आपको रीइंबर्स कर दिया जाएगा, वो भी आपको वापस कर दिया जाएगा। तो ये इसके बारे में स्पेसिफिकली मेंशन किया हुआ है, राइट। तो ये जो थे ये इस स्कीम के की फीचर थे, जो इस स्कीम के मोटा मोटा क्रक्स हैं इस स्कीम का। बाकी डिटेलिंग मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाने वाला हूँ। कुछ benefits डिस्कस कर लेते हैं। ये स्कीम का Farmers को क्या बेनिफिट है कि उनके लिए एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा, उनका कस्टमर बेस बढ़ेगा क्योंकि मार्केटिंग वो ज़्यादा कर पाएंगे, लॉजिस्टिक फैसिलिटी इंप्रूव होंगी, स्टोरेज फैसिलिटियाँ इंप्रूव होंगी, पैकेजिंग यूनिट्स बढ़ेंगे, और भी काफ़ी उनके इनोवेशन के तरीके बढ़ेंगे उनकी फील्ड में। तो एलिजिबल प्रोजेक्ट्स वीडियो में जानेंगे इसके बारे में। उनका लॉजिस्टिक्स इंफ्रा इंप्रूव होगा, मार्केटिंग करना, उनको ट्रांसपोर्ट करना मटेरियल आसान होगा, सस्ता पड़ेगा मटेरियल ट्रांसपोर्ट करना, मॉडर्न पैकेजिंग की फैसिलिटी, कोल्ड स्टोरेज के सिस्टम उनको ज़्यादा अवेलेबल हो जाएंगे।
गवर्नमेंट को क्या बेनिफिट है कि वो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के जो उनके नॉर्म्स हैं वो उनको मीट कर पाएंगे इसके थ्रू, जो क्योंकि इसमें लेंडिंग तो होएगी जो एग्री यूनिट्स हैं उनको। एग्री वेस्ट कंट्री में रिड्यूस होगा तो उसके कारण कंपटीशन भी बढ़ेगा। तो जो स्टेट गवर्नमेंट एजेंसीज हैं, लोकल बॉडीज हैं, मैंने आपको बताया ना कि वो भी ये बेनिफिट ले सकती हैं, वो भी स्कीम के अंदर काम कर सकती हैं, तो वो भी अपने प्रोजेक्ट्स ज़्यादा अच्छे तरीके से बना सकती हैं इस स्कीम के अंदर अंडर पीपीपी मॉडल। ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल होता है, इसको नेक्स्ट लेक्चर में मैं डिस्कस करूंगा ब्रीफली आपके साथ। तो agri enterprises and start startups dedicated source होगा उनके लिए, एग्री एंटरप्राइजेस के लिए। हमारे आप जैसे लोग जो स्टार्टअप करना चाहते हैं, एग्री एंटरप्राइजेस में काम कर रहे हैं, उनको नए नए लोगों से तालमेल बनाने का, मिलने जुलने का मौका मिलेगा। बैंकों को लोअर रिस्क के ऊपर लेंडिंग करने का मौका मिलेगा क्योंकि CGTMSE cover मिलेगा, Interest subvention का बेनिफिट मिलेगा, लार्ज कस्टमर बेस बनेगा बैंक का, पोर्टफोलियो बढ़ेगा क्योंकि बहुत सारे लोग लोन के लिए अप्लाई करेंगे। कंज्यूमर्स के लिए क्या बेनिफिट है, क्योंकि शॉर्टेज कम होगी तो शॉर्टेज कम होने के वजह से लार्ज प्रोड्यूस होगी और फैसिलिटियां ज़्यादा बढ़ने की वजह से आपकी क्वालिटी इंप्रूव होगी, और क्योंकि प्रोड्यूस बढ़ गया और आपकी प्राइस रिडक्शन के होने भी चांसेस है। तो ये सब benefits इस स्कीम के अंदर माने जाते हैं कि लोगों को होंगे। ये मैंने अपनी तरफ से नहीं लिखे, ये मैंने इनकी गवर्नमेंट की स्कीम डॉक्यूमेंट से ही उठाए हैं आपके लिए। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको कुछ एलिजिबल प्रोजेक्ट्स के बारे में डिस्कशन करूंगा डिटेल में, एलिजिबल बोरोज के बारे में, ऑपरेटिंग गाइडलाइंस के बारे में कि कैसे अप्लाई करना है, क्या फाइल आएगी क्या नहीं। तो ये सब आपको नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूंगा, नहीं तो बहुत लेंथी टॉपिक हो जाएगा। आई होप आपको मजा आया होगा इसके बारे में जान के। Thank you very much guys.